नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल report Panda में। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे post office M I S scheme, जिसको हम लोग बोलते हैं post office monthly income scheme. और इसमें हम लोग जानेंगे दस हज़ार रुपया प्रति माह पाने के लिए आपको कितना जमा करना होगा। मतलब दस हज़ार रुपया इंटरेस्ट पर माह पाने के लिए, पर मंथ पाने के लिए कितना जमा करना पड़ेगा। और दोस्तों इसके साथ हम लोग जानेंगे इस वीडियो में post office M I S scheme क्या है, about post office M I S scheme, और जानेंगे post office M I S scheme criteria, और हम लोग जानेंगे एक लाख, तीन लाख, चार लाख, नौ लाख, सत्रह लाख के एम आई एस पर आपको कितना रिटर्न मिलेगा। अगर आप इन्वेस्ट करते हैं एक लाख, तीन लाख, चार लाख, नौ लाख, सत्रह लाख, तो आपको पर मंथ कितना इंटरेस्ट मिलेगा। और जानेंगे tax benefit and T D S on post office M I S scheme, और साथ में जानेंगे how to open M I S scheme in post office, और लास्ट में जानेंगे documents required for M I S scheme. जी हाँ दोस्तों, इस सारे सवालों का जवाब आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले, ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहूं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। पहले हम लोग जान लेते हैं post office monthly income scheme. M I S scheme उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जिन्हें रेगुलर इनकम नहीं होती है, लेकिन उनके पास एक मुश्त पैसा है। अगर आपके पास एक मुश्त पैसा है तो इस स्कीम के ज़रिए आप रेगुलर इनकम का इंतजाम कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि इस स्कीम में आपकी मूल रकम ज्यों का त्यों बची रहती है। मैं आपसे फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इस स्कीम में एक अच्छी बात है कि आपका जो मूल रकम है, जो आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे, वो ज्यों का त्यों बचा रहेगा। अब जान लेते हैं post office M I S scheme criteria. Age limit, तो इसमें कोई एज लिमिट नहीं है, बच्चा से लेकर बूढ़ा तक भी खोल सकता है। मिनिमम अमाउंट आपको पंद्रह सौ रुपये से स्टार्ट करना है M I S scheme. Maximum amount चार लाख पचास हज़ार है, four point five lakhs as a single account. वहीं maximum amount now lakh as a joint account. Even अगर आप सिंगल अकाउंट से आप स्टार्ट करते हैं तो बाद में उसको जॉइंट अकाउंट में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। मैच्योरिटी पीरियड फाइव ईयर्स के लिए है, आपको यह M I S scheme open करना होगा। पे आउट, पे आउट मतलब कि अगर आपने स्कीम स्टार्ट किया है तो आपको मंथली जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो चाहे तो आप आपके डायरेक्ट जो आपका जो पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट अगर है पहले से खुला तो उसमें ऑटोमेटिकली क्रेडिट हो जाएगा। अगर नहीं है तो आपका जो मंथली इंटरेस्ट है वो आप वो पीडीसी मतलब, मतलब पोस्ट डेटेड चेक के थ्रू आप ले सकते हैं या ईसीएस के थ्रू भी।
Premature closure allowed after one year. अगर आप एक साल से पहले आप बंद करना चाहते हैं एम आई एस स्कीम को तो आपको नो बेनिफिट्स है। लेकिन अगर आप आफ्टर वन ईयर बंद करना चाहते हैं एम आई एस स्कीम को तो आपको पेनाल्टी चार्ज देना पड़ेगा। Before three year two percent deduction है, आफ्टर थ्री इयर्स वन परसेंट डिडक्शन। अब जान लेते हैं कि नॉमिनेशन फैसिलिटी, तो नॉमिनेशन फैसिलिटी अवेलेबल है, आप किसी को भी नॉमिनी एज ए अपॉइंट आप कर सकते हैं। अब जान लेते हैं post office M I S scheme interest rate. तो इस एम आई एस स्कीम में जो इंटरेस्ट रेट है as on first January two thousand nineteen seven point three percent per annum payable monthly है। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि returns on post office monthly income scheme. जी हाँ, अगर आप एक लाख रुपया से स्टार्ट करते हैं पाँच साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.3 परसेंट के हिसाब से आपको जो मंथली जो इंटरेस्ट मिलेगा 608 रुपया। वहीं अगर आप तीन लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.3 परसेंट के हिसाब से 1825 रुपया आपको मंथली इनकम बनता है। अगर आप चार लाख रुपया जमा करते हैं पाँच साल के लिए 7.3 परसेंट के हिसाब से चौबीस सौ तैंतीस रुपया बनता है। वहीं अगर साढ़े चार लाख रुपया फोर पॉइंट फाइव लाख पाँच साल के लिए जमा करते हैं सेवन पॉइंट थ्री परसेंट के हिसाब से सत्ताईस सौ सैंतीस रुपया। वहीं दोस्तों अगर आप नौ लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट seven point three percent के हिसाब से चौवन सौ पचहत्तर रुपया, five thousand four hundred seventy five rupees आपका मंथली इनकम, मतलब आपको मंथली इंटरेस्ट आपको मिलेगा। वहीं अगर आप सेवनटीन लैक्स सत्रह लाख इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल के लिए तो सेवन पॉइंट थ्री परसेंट के हिसाब से आपको पर मंथ मिलेगा दस हज़ार तीन सौ इकतालीस रुपया। लेकिन मैंने आपको पहले बताया था जॉइंट अकाउंट में आप मैक्सिमम नौ लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं, कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सत्रह लाख रुपए इन्वेस्ट करने के लिए आपको चार जन का ज़रूरत होती है, मतलब फोर पीपल, तो आप अपने फैमिली मेम्बर में आपको ऐसा एडजस्ट करना पड़ेगा, उस हिसाब से आपको दस हज़ार तीन सौ इकतालीस रुपया पर मंथ आपको इंटरेस्ट बनता है। दोस्तों अब हम लोग जान लेते हैं T D S and tax benefit on post office monthly income scheme. तो पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस पर कोई टैक्स बेनिफिट नहीं है अंडर सेक्शन एटी सी। जी हाँ, no tax benefit. Even T D S is applicable on interest, जो भी आपका इंटरेस्ट बनता है उस पर टी डी एस भी कटेगा। दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि how to open post office M I S scheme, मतलब post office M I S account कैसे आपको, तो to to open M I S scheme account in post office, इसके लिए आपको किसी भी नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में आपको विजिट करें, आप वहाँ पे आप M I S scheme account खोल सकते हैं।
अब हम जान लेते हैं documents required for M I S scheme. तो normal K Y C, I D proof and PAN card, address proof and one photo, bank account detail. तो दोस्तों अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर करें और अगर कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल report Panda को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.